अर्जेटिना से निर्याद पढ़ने की संभावनाओं का असर सीबोट सोया बीन कोंप्लेक्स पर देखने को मिल रहा है सितंबर के दवरान सोया बीन निर्याद के लिए तरजी विन्मे अदर की पेशकेश करने के अर्जेटिना के फैसले से अमेरिका से निर्याद सुस्थ पढ़ने के अंदेशे से सीबोट सोया बीन टूट रहा है सोया मील और सोया तेल में भी जोरदार गिरावट दर्च की गई है और सोया तेल में सबसे बड़ी गिरावट देखने को मिली है विदेशी बाजारों में खाद्या तेलों के दाम गिरने के बीच सरकार द्वारा देश में भी खाद्या तेल के भाव में और कमी लाने पर जोर देने के कारण भी सोया बीन की कीमतों में गिरावट आई है सोया बीन कारोबायों का कहना है कि इस सल सोया बीन की पैदावार बढ़ने के साथ ही इसकी क्वालिटी भी बहतर रहने की उमीद है किसानों ने नई आवक से पहले सोया बीन के भाफ ज्यादा मिलने की उमीद में इसका स्टोक कर रखा था लेकिन ऐसा ना होने से अव्वे मंडियों में आवक बढ़ा रहे हैं मंडी में इस समय 1500 से 2000 बोरी सोया बीन की आवक देखने को मिल रही है चपकी आम तोर पर इस समय 1500 से 200 बोरी की रहती है वहीं देश भर में इस समय सोया बीन की बॉई 120,004,000 हेक्चर में हुई है चोकि पिछले साल की समान अवधी में 120,60,000 हेक्चर देखने को मिली थी सोया बीन की बुआई लगबग खतम हो चुकी है अब सोया बीन के रखमे में बहुत ज्यादा बदलाव नहीं होने के आसार है लेकिन अब तक ज्यादा तर सोया उत्पादक इलाकों में फसल किस्तिती अच्छी बताई जा रही है ऐसे में आगे नुकसान नहीं हुआ तो उत्पादन बढ़ सकता है और कीमतों पर दबाव बरा रह सकता है विरू रिपोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी